हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं वाक्य परिवर्तन को लेकर उपस्थित हूं। वाक्य परिवर्तन को जानने से पहले वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के कितने भेद हैं, इसे भी जानना जरूरी है। वाक्य और वाक्य के भेद से संबंधित बहुत से वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक को क्लिक करके पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखें। मैं फिर से कह रही हूँ कि वाक्य परिवर्तन को समझने से पहले वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य के कितने भेद हैं, इसे भी आपको जानना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ जब आपके क्लास में टीचर पढ़ाते हैं तो आप अपने पास एक व्याकरण की पुस्तक भी स्कूल ले जाएं। मैंने देखा है कि बहुत से बच्चे व्याकरण की पुस्तक पढ़ते ही नहीं हैं और यही कारण है कि उन्हें व्याकरण समझने में काफ़ी दिक्कत होती है। व्याकरण को समझने के लिए आपको तो ध्यान देना जरूरी है कि आपके शिक्षक क्या समझाते हैं। इसके साथ ही साथ आपके पास एक व्याकरण की अच्छी पुस्तक का भी होना जरूरी है। मेरे पास भी कुछ व्याकरण की पुस्तक है जिसे मैं हमेशा पढ़ती हूँ। आप स्क्रीन पर उन पुस्तकों का नाम देख सकते हैं और इन सारे पुस्तकों में से किसी भी पुस्तक को आप अपने पास अवश्य रखें। तो आज मैं सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य कैसे बनाए जाते हैं इसे समझा रही हूँ। तो सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य बनाने से पहले सरल वाक्य किसे कहते हैं और संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं, इस पर एक नज़र डालें। देखिए, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, इन दोनों में क्या अंतर है। देखिए, मैंने यहाँ डिवाइड कर दिया है। देखिए, सरल वाक्य जो है इसमें एक ही वाक्य होता है और संयुक्त वाक्य में दो या दो से अधिक स्वतंत्र वाक्य होते हैं। तो आप यहाँ अंतर स्पष्ट समझ गए कि जब सरल वाक्य होगा तो वहाँ पर एक वाक्य होंगे, लेकिन जब संयुक्त वाक्य की चर्चा होगी तो वहाँ पर दो या दो से अधिक वाक्य, यानी दो वाक्य तो हैं ही, यानी दो वाक्य तो रहना ही होगा। दूसरी जो मुख्य विशेषता क्या है, एक मुख्य क्रिया। तो दूसरी विशेषता क्या है कि सरल वाक्य में क्रिया कितनी होगी, एक, लेकिन संयुक्त वाक्य में एक से अधिक क्रिया। जैसे दो से अधिक स्वतंत्र वाक्य है तो एक से अधिक यानी दो, दो या दो से अधिक क्रिया होगी। और ये सभी जो हैं क्रिया समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं, इसे भी आपको ध्यान रखना है। उदाहरण जैसे है, राम खाना खाता है। यहाँ पर देखिए खाना खाता है एक मुख्य क्रिया है और यहाँ पर संयुक्त वाक्य के अंतर्गत जब हम ये कहते हैं कि सूर्योदय हुआ और पक्षी बोलने लगे, तो देखिए यहाँ पर दो क्रिया है, एक है सूर्य का उदय होना और दूसरा है पक्षी का बोलना। और ये दोनों वाक्य किससे जुड़े हैं, समुच्चय बोधक अव्यय से, ये और, ये और से जुड़े हुए हैं।
इसलिए ये संयुक्त वाक्य हैं। अब यहाँ पर देखिए, संयुक्त वाक्य आपस में पांच प्रकार से संबंध रखते हैं। तो संयुक्त वाक्य में क्या है, दो या दो से अधिक वाक्य, तो उन वाक्यों को जोड़ने के लिए उन वाक्यों में संबंध जो स्थापित होता है वो पांच तरह से होता है। देखिए यहाँ पर पहला है संयोजक के द्वारा। तो संयोजक का क्या क्या चिन्ह है, और, तथा, व, एवं। दूसरा है देखिए विभाजक, जैसे या, वा, अथवा, किंबा, चाहे। तीसरा है विरोध दर्शक, जैसे पर, परंतु, किंतु, बल्कि, लेकिन, वरन। इसके बाद चौथा है परिणाम दर्शक, जैसे सो, अतः, अतएव। पांचवा है व्याख्या सूचक। व्याख्या सूचक का कौन कौन से अव्यय हैं, जैसे, मनु, अर्थात, जिमी, मानो। तो यहाँ पर मैंने जिन अव्ययों की बात की है इसे आप हमेशा याद रखें, क्योंकि जब आप सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य बनाएंगे तो इन समुच्चय बोधक अव्ययों का प्रयोग करना होगा। तो अब मैं कुछ सरल वाक्य को पढ़कर सुना रही हूँ, इसे आप अपनी कॉपी में ज़रूर लिख लें ताकि आप इसका अभ्यास कर सकें। देखिए, पहला वाक्य क्या है, वह हिंदी पढ़कर चला गया। दूसरा सरल वाक्य क्या है, अध्यापक ने पढ़ाकर प्रश्न पूछे। तीसरा सरल वाक्य, बालिका रो रो कर चुप हो गई। चौथा, सूर्योदय होने पर पक्षी बोलने लगे। पांचवा, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा। छठा, माँ ने बच्चे को नहलाकर स्कूल भेजा। सातवां, आप अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठकर कार्यक्रम की शोभा बढ़ाएं। आठ नंबर, मेरे समझाने पर वह बात मान गई। नौ नंबर, राम खाना खाकर घूमने गया। दस नंबर, उसने घर आकर भोजन किया। ग्यारह नंबर, शीला बीमार होने के कारण स्कूल नहीं आई। बारह, पिताजी के बहुत जोर देने के कारण मुझे ही हाँ करनी पड़ी। तेरह नंबर देखिए, कठोर बनकर भी सहृदय बनो। चौदह नंबर, आप मिठाई या फल में से क्या लेना चाहेंगे। पंद्रह नंबर, वह चोर के अलावा बेईमान भी है। सोलह, बाजार जाकर वह मेरे लिए फल लाई। सत्रह नंबर, हर तरह के संकटों से घिरा रहने पर भी वह निराश नहीं हुआ। अठारह नंबर, रविवार को हड़ताल होने के कारण बाजार बंद रहेगा। उन्नीस नंबर, आप द्वार पर बैठकर उसकी प्रतीक्षा करें। बीस नंबर, प्रातःकाल होने पर मुर्गे बांग देने लगे। तो यहाँ पर आपके समक्ष बीस सरल वाक्य प्रस्तुत है। तो इन सरल वाक्यों में कुछ खास है, तो इन सरल वाक्य को आप खूब ध्यान से देखिए, जो सरल वाक्य मैंने यहाँ पर आपको लिखकर दिखाया है। इन सरल वाक्यों में ही कुछ ऐसा छिपा है जिसे आप अगर समझ जाएं तो आप संयुक्त वाक्य बहुत आसानी से बना सकते हैं। देखिए, प्रत्येक वाक्य को खूब ध्यान से देखिए। यहाँ पर क्या लिखा है? पढ़कर, पढ़ाकर, रोकर, होने पर, होने पर, नहलाकर, कुर्सी पर, समझाने पर, घर आकर, के कारण, के कारण। यहाँ देखिए कठोर बनकर, यहाँ या के अलावा, जाकर, होने के कारण, द्वार पर, होने पर। तो ये शब्द आप खूब अच्छी तरह से ध्यान देकर समझ लीजिए कि जहाँ पर ऐसे शब्द आएंगे इसी शब्द के स्थान पर हमें क्या लगाना है? समुच्चय बोधक अव्यय। और जब समुच्चय बोधक अव्यय का हम प्रयोग करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि किस तरह से जो है एक वाक्य जो है दो स्वतंत्र वाक्य में बदल गया। यानी सरल वाक्य किसमें बदल जाएगा? संयुक्त वाक्य में। इसके साथ ही साथ आपको काल का ध्यान रखना है, यानी दोनों वाक्यों में काल एक ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि एक वाक्य आप लिख दिए वर्तमान काल और दूसरा भूतकाल, ऐसा नहीं। काल का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। तो अब मैं वाक्य परिवर्तन करके आपको दिखा रही हूँ। तो अभी मैंने जिन सरल वाक्यों को पढ़कर सुनाया है उसी का मैं संयुक्त वाक्य बनाकर आपको समझा रही हूँ। देखिए, तो पहला वाक्य क्या है? देखिए, वह हिंदी पढ़कर चला गया। ये पढ़कर, यहाँ ध्यान दीजिए, तो पढ़कर के बाद जो चला गया है इसे आप यहाँ क्या किया, जैसे का तैसे पहले लिख दें और यहीं से आपका वाक्य दो भागों में बटेगा। तो देखिए, चला गया के पहले आपने क्या लगा दिया, और, ये है समुच्चय बोधक अव्यय। तो यहाँ पर जो ये कौन सा काल है, भूतकाल, चला गया। तो और के पहले भी हम क्या लिखेंगे, वह हिंदी पढ़ा, यानी वह हिंदी पढ़कर चला गया। इसका क्या बन गया, वह हिंदी पढ़ा और चला गया। दूसरा वाक्य देखिए ठीक इसी तरह से है, अध्यापक ने पढ़ाकर प्रश्न पूछे। यहाँ पर देखिए पढ़ाकर है, ठीक इसी जगह पे हमने क्या लगाया, और प्रश्न पूछा, इसे आप उतार दीजिए। और के पहले जो है क्या होगा, अध्यापक ने पढ़ाया। पढ़ाकर से क्या हो जाएगा, अध्यापक ने पढ़ाया और प्रश्न पूछे। तीन नंबर देखिए, बालिका रो रो कर चुप हो गई। देखिए रो रो कर, जहां पर कर है यहाँ पर हमने क्या लगा दिया, और।
चुप हो गई, इसे आप जैसे का तैसे उतार दें। तो और के पहले क्या लिखेंगे? बालिका रोती रही, बालिका रोती रही और चुप हो गई। तो आप इसको अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि जहाँ पर पढ़ा कर पढ़ा कर रो रो कर है, वहाँ पे हमने क्या लगाया, वहाँ पर मैंने क्या लगाया, और। तो आप भी क्या करेंगे, और लगाएंगे। और के बाद जो वाक्य का हिस्सा है उसे आप ज्यों का त्यों लिख दें और और के पहले जो है वहाँ सिर्फ जो है उसका रूप बदलेगा। इसके बाद देखिए चार नंबर, सूर्योदय होने पर पक्षी बोलने लगे। देखिए पर है, पर के स्थान पर आपने क्या लिखा, और। इसके बाद पक्षी बोलने लगे, इसे उतार दें। और के पहले क्या लिखेंगे, सूर्योदय होने पर था तो होगा सूर्योदय हुआ, सूर्योदय हुआ और पक्षी बोलने लगे। पांच नंबर भी ठीक इसी तरह से है, सूर्योदय होने पर कुहासा जाता रहा। तो कुहासा जाता रहा आप पहले लिख दें, पर के स्थान पर और आ गया और और के पहले सूर्योदय हुआ। छः नंबर वाक्य में क्या था, माँ ने बच्चे को नहलाकर स्कूल भेजा। तो देखिए यहाँ पर भी कर है, कर के स्थान पर आपने और लिखा, स्कूल भेजा, इसे आप पहले उतार दें, स्कूल भेजा। और के पहले जो वाक्य है उसे आपको ठीक से लिखना है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, माँ ने बच्चे को नहलाया और स्कूल भेजा। तो देखिए माँ ने बच्चे को नहलाया और स्कूल भेजा, दोनों ही किस काल में है, भूतकाल में है। यदि आप भूतकाल के स्थान पर यह लिख दें, माँ बच्चे को नहलाते हैं और स्कूल भेजा, तो यह सुनने में भी अच्छा नहीं लग रहा है, व्याकरण की दृष्टि से भी गलत है। तो आप इस तरह से बोलकर भी अपना अभ्यास कर सकते हैं। इसलिए यहाँ क्या होगा, माँ ने बच्चे को नहलाया और स्कूल भेजा। तो यहाँ जो छह वाक्य है इसे आप कॉपी में लिख लें और उसका अभ्यास करें। अब देखिए सात नंबर वाक्य, आम अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठकर कार्यक्रम की शोभा बढ़ाएं। देखिए यहाँ कुर्सी पर है तो पर के स्थान पर आप क्या लिखेंगे, और। कार्यक्रम की शोभा बढ़ाएं, इसे आपने पहले लिख लिया। और के पहले जो वाक्य होगा उसको कैसे लिखेंगे, आप अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठकर से हो जाएगा बैठें। तो आप अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठें और कार्यक्रम की शोभा बढ़ाएं, इस तरह से लिखेंगे। देखिए आठ नंबर, मेरे समझाने पर वह बात मान गई। यहाँ पर भी देखिए पर है, पर के स्थान पर आपको क्या लिखना है, और। वह बात मान गई, इसे आपने लिख दिया पहले, ये एक वाक्य हो गया। और के पहले आपको वाक्य को फिर से सही करके लिखना है। तो मेरे समझाने पर, तो इसका हो जाएगा मैंने समझाया।
तो इस तरह से मेरे समझाने पर वह बात मान गई, ये सरल वाक्य है। और इसका संयुक्त वाक्य क्या होगा? मैंने समझाया एक वाक्य और ये समुच्चय बोधक अव्यय, वह बात मान गई, ये दूसरा स्वतंत्र वाक्य। नौ नंबर देखिए, राम खाना खाकर घूमने गया। यहाँ पर भी देखिए कर है, कर के स्थान पर आप क्या लिखेंगे? और। घूमने गया, इसे आप उतार दिए, यह एक वाक्य हो गया स्वतंत्र। और के पहले क्या हम परिवर्तन लाएंगे? राम ने खाना खाया, राम खाना खाकर, वह हो जाएगा राम ने खाना खाया। तो ये हो गया सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य। दस नंबर देखिए, उसने घर आकर भोजन किया। ये जो आकर है, यहाँ पर कर के स्थान पर आप क्या लिखेंगे? और। भोजन किया, इसे आप उतार लिए। और के पहले क्या लिखेंगे? उसने घर आकर को बदलेंगे, वह घर आया। अब आप सोच रहे हैं कि उसने के स्थान पर आपने वह कैसे लिखा? आपको वाक्य सही लिखना है। उसने घर आया, ये तो व्याकरण की दृष्टि से गलत है, तो आपको क्या करना होगा? उसने के स्थान पर वह लिखना होगा। तो वह घर आया और भोजन किया, ये हो गया संयुक्त वाक्य। अब ग्यारह नंबर देखिए, शीला बीमार होने के कारण स्कूल नहीं आई। यहाँ पर देखिए कारण है, कारण है इसलिए यहाँ पर अतः है। तो स्कूल नहीं आई आप लिखेंगे और आरंभ में क्या लिखेंगे? शीला बीमार होने के कारण के जगह आप लिखेंगे शीला बीमार थी अतः स्कूल नहीं आई। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि कारण के स्थान पर क्या लिख रहे हैं? अतः। हम लोग जब आपस में बातचीत करते हैं, किसी से कारण पूछा जाता है या आप कुछ लिख रहे हैं, वहाँ पर कारण बताना होता, तब भी आप क्या लिखते हैं? अतः का प्रयोग करते हैं। कारण बतलाने के लिए अतः का प्रयोग करते हैं। जैसे आपको अगर किसी टीचर ने आपसे पूछा कि आप स्कूल क्यों नहीं आए, तो आप यह बताते हैं कि मैं बीमार था अतः मैं स्कूल नहीं आ सका, अतः मैं स्कूल नहीं आ पाया, आप यह कहते हैं। तो अतः का प्रयोग कब होता है? जहाँ पर कारण शब्द हम लोग देखते हैं तभी हम लोग अतः का प्रयोग करते हैं। अब देखिए बारह नंबर, पिताजी के बहुत जोर देने के कारण मुझे ही हाँ करनी पड़ी। यहाँ भी देखिए कारण है इसलिए यहाँ भी अतः का प्रयोग है। तो मुझे ही हाँ करनी पड़ी, इसे आप लिखे या मुझे हाँ करनी पड़ी, और अतः के पहले क्या लिखेंगे? पिताजी बहुत जोर दे रहे थे अतः मुझे हाँ करनी पड़ी। तेरह नंबर देखिए, कठोर बनकर भी सहृदय बनो। यहाँ पर बनो भी हो सकता है, रहो भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, यहाँ चूंकि भी है इसलिए यहाँ पर कौन सा अव्यय है? परंतु अव्यय का प्रयोग होगा। कठोर बनो परंतु सहृदय रहो या बनो। तो देखिए यहाँ पर सहृदय बनो या रहो, इसे उतार देना है ज्यों का त्यों, और इसके बाद जो है हम प्रथम भाग को चेंज करेंगे। कठोर बनकर को क्या कहेंगे? कठोर बनो। और भी के स्थान पर हमारे लिए हमने क्या प्रयोग किया? परंतु। देखिए चौदह नंबर, आप मिठाई या फल में से क्या लेना चाहेंगे? तो यहाँ पर देखिए या दिया हुआ है पहले से ही एक अव्यय है, तो आप मिठाई लेना चाहेंगे या फल लेना चाहेंगे। पंद्रह नंबर देखिए, वह चोर के अलावा बेईमान भी है। तो देखिए अलावा है इसलिए यहाँ पर बल्कि समुच्चयबोधक अव्यय का प्रयोग है। तो बेईमान भी है, इसे आप उतार दें। और वह चोर के अलावा इसे आप कैसे लिखेंगे? वह केवल चोर ही नहीं बल्कि बेईमान भी है। सोलह नंबर देखिए, बाजार जाकर वह मेरे लिए फल लाई। तो यहाँ पर भी देखिए जाकर है इसलिए यहाँ पर और का प्रयोग है। तो इसे सजाकर कैसे लिखना है? मेरे लिए फल लाई आप पहले लिख लें और ये वह आ जाएगा आरंभ में, तो वह बाजार गई, वह बाजार गई और मेरे लिए फल लाई, तो ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। अब सत्रह नंबर वाक्य देखिए, हर तरह के संकटों से घिरा रहने पर भी वह निराश नहीं हुआ। तो देखिए निराश नहीं हुआ, इसे आप पहले लिख लें, और घिरा रहने पर भी है इसलिए यहाँ पर परंतु का प्रयोग है। तो वह हर तरह के संकटों से घिरा है परंतु निराश नहीं हुआ। अट्ठारह नंबर देखिए, रविवार को हड़ताल होने के कारण बाजार बंद रहेगा। यहाँ देखिए कारण है इसलिए अतः का प्रयोग होगा, मैंने पहले ही बताया है। तो यहाँ पर अतः आप लिख दिए, बाजार बंद रहेगा उसे आप उतार दें। रविवार को हड़ताल होने के कारण, तो रविवार को हड़ताल है अतः बाजार बंद रहेगा। इसके बाद उन्नीस नंबर वाक्य देखिए, आप द्वार पर बैठकर उसकी प्रतीक्षा करें। यहाँ देखिए बैठकर, तो यहाँ पर कर के स्थान पर मैंने क्या बताया है, और का प्रयोग करेंगे। तो उसकी प्रतीक्षा करें, इसे आप उतार लें। आप द्वार पर बैठकर, वहाँ पर क्या लिखेंगे, आप द्वार पर बैठे और उसकी प्रतीक्षा करें, तो ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। बीस नंबर देखिए, प्रातःकाल होने पर मुर्गे बांग देने लगे। देखिए होने पर, पर, पर तो पर के स्थान पर आप कौन सा अव्यय प्रयोग करेंगे, और। तो मुर्गे बांग देने लगे, इसे आप उतार लें। और प्रातःकाल होने पर में प्रातःकाल हुआ, तो प्रातःकाल हुआ और मुर्गे बांग देने लगे। तो यहाँ पर मैंने सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य को समझाया है। आप एक काम और भी कर सकते हैं, पहले संयुक्त वाक्य को लिख लें और फिर उसके बाद उसका सरल वाक्य बनाएं। अभी आप समझें सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य। यदि आप संयुक्त वाक्य को पहले लिखें, उसका सरल वाक्य बनाएं, तो आपका दोनों तरह के वाक्य का अभ्यास हो जाएगा, सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य और संयुक्त वाक्य से सरल वाक्य। जैसे प्रातःकाल हुआ और मुर्गे बाग देने लगे, ये है संयुक्त वाक्य। अब इसका आपको सरल वाक्य बनाना है तो आप क्या लिखेंगे, प्रातःकाल होने पर मुर्गे बाग देने लगे। तो आप दोनों तरह के वाक्य को अलग-अलग पेज में लिखें और उसका अभ्यास करें। सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य और संयुक्त वाक्य से सरल वाक्य। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो वाक्य परिवर्तन है, सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य, ये आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो आपको क्या याद रखना है कि संयुक्त वाक्य में दो या दो से अधिक स्वतंत्र वाक्य होते हैं और दोनों वाक्य समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं। कौन-कौन से अव्यय हैं इसे भी आप याद कर लें। इसे मैंने इस वीडियो के आरंभ में ही बतला दिया है, पूरी बात को लिखकर समझाया है। तो उम्मीद है कि आप इस बात को हमेशा याद रखेंगे। व्याकरण की एक पुस्तक अपने पास अवश्य रखें, क्योंकि बिना व्याकरण के पुस्तक के आपके लिए किसी बात को समझना बड़ा कठिन है। क्योंकि टीचर जब आपको समझाते हैं तो आपको लगता है आप सब समझ गए। मैं भी जब आपको समझा रही हूँ तो आपको लगता होगा कि आप सब समझ रहे हैं, लेकिन होता क्या है, जैसे क्लास खत्म होता है आपके दिमाग से बहुत सी बातें जो है मानो गायब हो जाती है, आप उस बात को याद ही नहीं रख पाते हैं। ये सारी बातें आपको याद तब रहेगी जब आप सारी बातों को लिखेंगे, किताब को पढ़ेंगे। तो मेरी बात आप हमेशा याद रखें, एक व्याकरण की पुस्तक अपने पास जरूर रखें। तो वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में शेयर करें। यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट अवश्य करें। जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।